ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम नवीन, नवनीत, नबिता या इसके अलावा जिन लोगों का नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के एन अक्षर से शुरू होता है तो उन लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, जिस टोटके को यदि आप आजमाते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। तो मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि N नाम वाले लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूं आपके आर्थिक जीवन के बारे में। मित्रों, 2022 में धन से जुड़े मामलों में आपका समय सामान्य रहेगा, क्योंकि साल के शुरुआत में आपके खर्चों में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगी, क्योंकि आपके छठे घर के स्वामी आपके धन भाव में रहेंगे एवं इस कारण से जनवरी के महीने से लेकर अप्रैल के महीने तक आपके फिजूल खर्ची में बहुत ज़्यादा वृद्धि होगा एवं इस कारण से इस अवधि में आपको आर्थिक तंगी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। लेकिन मार्च के महीने में बुध का गोचर मीन राशि में होगा एवं इस कारण से आपके आर्थिक जीवन में कुछ सकारात्मक बदलाव आपको अवश्य मिलेगा एवं आपके आर्थिक जीवन में बहुत ज़्यादा सुधार होगा।
मित्रों 2022 में मई के महीने से लेकर सितंबर के महीने तक आप अलग-अलग माध्यम से बहुत ज़्यादा पैसे प्राप्त करने वाले हैं। इस अवधि में आपको पैसे कमाने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा, क्योंकि इस अवधि में गुरु बृहस्पति की दृष्टि आपके राशि के आय घर में होगी एवं गुरु बृहस्पति के इस घर में दृष्टि के कारण आपको पैसे कमाने का मौका बहुत ज़्यादा मिलेगा। इस अवधि से पहले यदि आपका पैसा कहीं रुका हुआ था, कहीं फंसा हुआ था, तो इस अवधि में उस पैसे को प्राप्त करने का मौका आपको अवश्य मिलेगा। एवं इसके अलावा सितंबर के महीने में आपको कुछ गुप्त स्रोत के माध्यम से पैसे कमाने का मौका मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में धार्मिक कार्य में भी आप बहुत ज़्यादा हिस्सा लेंगे। 2022 में धार्मिक कार्यों में आपका पैसा कुछ खर्च अवश्य होगा। मित्रों, साल के अंत में नवंबर एवं दिसंबर के महीने में जब आपके लग्न भाव के स्वामी मंगल देव अपना गोचर आपके कुंडली के विवाह के भाव में करेंगे, तो इस अवधि में आपको अपने जीवन साथी के माध्यम से कुछ आर्थिक लाभ मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा होगी। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके सेहत के बारे में। मित्रों 2022 में यदि आपके सेहत की बात करें तो सेहत के दृष्टिकोण से आपका समय मिला जुला रहेगा, क्योंकि इस अवधि में शनि एवं गुरु बृहस्पति का स्थान परिवर्तन होगा एवं इन दोनों के स्थान परिवर्तन होने के कारण आपके सेहत के मामलों में आपको बहुत ज़्यादा लाभ मिलेगा एवं आपके सेहत में जल्दी कोई भी परेशानी नहीं होगा। मित्रों, आप में से जो भी जातक लंबे समय से बीमार थे, जिन लोगों को कोई भी पुराना एवं गंभीर बीमारी बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा था, तो 2022 के मध्य में गुरु बृहस्पति का गोचर होगा एवं इनके गोचर से आपको पुराने बीमारी से अवश्य मुक्ति मिलेगी। एवं अप्रैल के अंत में शनि का गोचर होगा एवं शनि के गोचर के कारण आपके सेहत के मामलों में बहुत ज़्यादा सकारात्मक बदलाव होगा।
मित्रों 2022 में आपको अपने माता-पिता के सेहत के मामलों में बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी चाहिए, क्योंकि साल के मध्य में ऐसी संभावना है कि आपके माता-पिता के स्वास्थ्य में कुछ परेशानी होगी एवं इस कारण से आपको मानसिक तनाव का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो 2022 में इन बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए। मित्रों 2022 के अंत में आपको कोई भी शारीरिक चोट या दुर्घटना की संभावना बहुत ज़्यादा होगी, इसलिए 2022 में आपको वाहन चलाते समय बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके प्रेम जीवन एवं आपके वैवाहिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में वैवाहिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। मित्रों, इस वर्ष से पहले यदि आपके वैवाहिक जीवन में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या था तो 2022 में उस परेशानी को, उस समस्या को आपको ख़त्म करना चाहिए, क्योंकि इस काम को करने में आपके समय का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके प्रेम जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में प्रेम जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा शानदार होगा, क्योंकि 2022 में मंगल देवता आपके प्रेम के पांचवें घर को देखेंगे एवं इस कारण से 2022 में आपके प्रेम संबंध में एवं आपके वैवाहिक जीवन में आप दोनों के बीच में अनुकूलता बहुत ज़्यादा मजबूत होगी एवं आप दोनों का आपसी जीवन बहुत ज़्यादा शानदार होगा। लेकिन साल के मध्य में आपको अपने प्रेम जीवन के मामलों में कुछ परेशानी का सामना करना होगा, क्योंकि साल के मध्य में शनि देव का गोचर कुंभ राशि में होगा एवं इस कारण से आप दोनों के प्रेम जीवन एवं आपके वैवाहिक जीवन में आपको मनमुटाव एवं आपसी तनाव का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। तो आने वाले समय में इन बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा।
मित्रों, 2022 में अपने समय को बेहतर बनाने के लिए आपको अपने घर पर सुंदरकांड का पाठ करवाना चाहिए। यदि आप ऐसा करते हैं तो आपका आने वाला समय बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे जय महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद। जय सिया राम, राधे राधे।